दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में। क्या दोस्तों आपको पाउंड्स की वैल्यू इंडियन रुपीस में पता है? अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। वन पाउंड की वैल्यू इंडियन रुपीस में होती है 103.19 रुपीस। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप dot com domain name just zero point ninety nine pound में रजिस्टर कर सकते हो। एक पाउंड भी नहीं, इससे भी कम पाउंड में आप .com domain name किस तरह से रजिस्टर कर सकते हो, ये मैं आपको आज के अंदर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में लाइव दिखाऊंगा। तो अगर आपको 0.99 पाउंड्स में .com domain name चाहिए तो आज का वीडियो देखते रहिए। तो दोस्तों आपको ऑलरेडी पता होगा कि इस टॉपिक के ऊपर मैं दो वीडियो बना चुका हूँ, जिसके अंदर मैंने आपको बताया है कि किस तरह से आप चीप प्राइस में dot com domain name register कर सकते हो। तो आज एक और बार मैं आपके लिए .com domain की ऑफर लेकर आया हूँ। ये ऑफर के अंदर आपको .com domain name मिलेगा ओनली फॉर 100 रुपीज़ में। इसलिए मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में पाउंड्स की वैल्यू बताई, क्योंकि आज का जो हमारा ऑफर है वो पाउंड्स में है। इसके बाद दोस्तों आपको पता ही होगा कि जितने भी जो मेरे ऑफर के वीडियो होते हैं वो 100% वेरीफाई वीडियो होते हैं, क्योंकि मैं सबसे पहले जो भी ऑफर इसको वेरीफाई करता हूँ इसके बाद मैं वीडियो बनाता हूँ। और ऑलमोस्ट सभी वीडियो के अंदर मैंने दोस्तों आपको लाइव डोमेन नेम रजिस्टर करके दिखाया है। दूसरे यूट्यूबर की तरह मैंने आपको पेमेंट पेज तक जाकर वीडियो को ऐड नहीं किया है, मैंने सभी वीडियो के अंदर आपको .com domain रजिस्टर करके दिखाया है। तो चले चलते दोस्तों हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में, वहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर बताता हूँ कि किस तरह से आपको dot com domain name register करना है only on for only on for zero point ninety nine pounds. तो चले चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। वेबसाइट का नाम है uk2.net। यहाँ पर आपको देखा जाएगा मैंने इसको ओपन करके रखा है। जैसे आप वेबसाइट ओपन करोगे तो आपको यहाँ पर एक .com domain का ऑफर दिखाई देगा, जिसके अंदर लिखा है dot com domain zero point ninety nine pound for one year. यहाँ पर आप देखिए, इसके बाद ये लिमिटेड डील है, तो यहाँ पर आप देखिए इसका डेट भी लिखा है, इस डेट को ये डील एंड हो जाएगा। तो इससे पहले हम जल्दी से जल्दी हमारा जो .com domain है इसको रजिस्टर कर लेते हैं। तो सिंपल मैं आपको जल्दी से यहाँ पर दिखा देता हूँ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर डोमेन नेम रजिस्टर करके कि किस तरह से आपको यहाँ पर dot com domain name zero point ninety nine pound में रजिस्टर करना है। तो सिंपल वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो .com domain का ऑफर, इसके नीचे एक बटन है गेट डील, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च योर परफेक्ट डोमेन, वहाँ पर आपको जो भी आपका डोमेन नेम रजिस्टर करना है इसका नाम है आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद आपका एक्सटेंशन .com लिख देना है। इसके बाद सर्च बटन के ऊपर आप क्लिक कीजिए।
यहाँ पर देखिए हमारा डोमेन नेम अवेलेबल है, ऑटोमेटिकली कार्ट के अंदर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आपका कार्ट है, यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली वाउचर अप्लाई हो जाएगा। ये जो आपका डोमेन नेम है वो अब आपको मिलेगा 0.99 पाउंड में। इसके बाद सिंपल आपको कंटिन्यू टू बास्केट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसको यहाँ पर आप क्लोज कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए आगे की प्रोसेस के अंदर आपको यहाँ पर आपका डोमेन नेम चेक कर लेना है। किसी भी प्रकार के एक्स्ट्रा आइटम आपको इसके अंदर ऐड नहीं करनी है और सिंपल आपको कंटिन्यू टू पेमेंट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए आपको कुछ डिटेल ऐड करनी है आपकी अकाउंट की, आपका नाम, ईमेल वगैरह। तो यहाँ पर मैं इसको ऐड कर देता हूँ। डिटेल ऐड करने के बाद आपको पेमेंट मेथड चूज़ करना है। पेमेंट मेथड के अंदर हम चूज़ करेंगे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। इसके बाद सिंपल यहाँ पर ये जो हमारा डेबिट कार्ड है इसको हम स्टोर नहीं करेंगे और सिंपल कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको देखा जाएगा पेमेंट पेज आ चुका है। और आपको दोस्तों पता होगा कि मेरे जितने भी जो वीडियो है ऑफर के, इसकी खास बात यह होती है कि मैं आपको लाइव पेमेंट करके दिखाता हूँ, डोमेन नेम रजिस्टर करके दिखाता हूँ। दूसरे यूट्यूबर की तरह मैं आपको ओनली ऑन पेमेंट पेज तक ले जाकर वीडियो एंड नहीं कर देता हूँ। ऑलमोस्ट सभी वीडियो के अंदर मैंने आपको पेमेंट करके डोमेन नेम रजिस्टर करके दिखाया है। तो यहाँ पर सिंपल हम क्या करेंगे, मेरे पास जो I D F C first bank का ए टी एम कार्ड है, डेबिट कार्ड, इसका यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा। इसकी मदद से ऑलमोस्ट सभी जगह पर इंटरनेशनल पेमेंट हो जाता है। कार्ड की डिटेल ऐड कर दी है। इसके बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखा जाएगा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। मेरे मोबाइल के अंदर एसएमएस भी आ चुका है कि 104 रुपीज़ डेबिट हुआ है I D F C first debit card से। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए आपका जो ऑर्डर है वो ऑलमोस्ट जितने भी जो यूके की साइट होती है वो आपका डोमेन नेम रिव्यू करती है, इसके बाद इसको अप्रूव करती है। तो यहाँ पर भी सेम लिखा है कि थोड़ा टाइम लगेगा आपका जो डोमेन नेम है इसको अप्रूवल करने में, इसकी जो टीम इसको देखेगी, इसके बाद अप्रूवल देगी। तो यहाँ पर हम जो कुछ टाइम वेट कर लेते हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कितना टाइम लगा डोमेन को अप्रूव करने में और मेरा डोमेन नेम अप्रूव हुआ या नहीं। थोड़ी देर वेट कर लेते हैं, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ यही वीडियो के अंदर। तो फाइनली दोस्तों हमारा डोमेन नेम सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है uk2.net website में। हमें यहाँ पर ईमेल्स आ चुके हैं कि आपका ऑर्डर सक्सेसफुली प्रोसेस हो चुका है, आपका ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है और आपका जो डोमेन नेम है वो भी सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिए जैसे हम डोमेन नेम ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि uk2.net के अंदर डोमेन नेम हमने रजिस्टर किया है। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि मुझे कितना टाइम लगा ये डोमेन को अप्रूवल होने में। तो तकरीबन 7 से 8 घंटे मैंने वेट किया, इसके बाद ये डोमेन मेरा अप्रूवल हुआ है। इसका जो मैक्सिमम टाइम होता है वो 24 आवर्स होता है, तो तब तक आपको वेट करना पड़ता है। इसके बाद आपका डोमेन नेम सक्सेसफुली अप्रूवल हो जाएगा। ये ओनली ऑन स्पैम रोकने के लिए होता है। इसकी जो टीम आपके डोमेन को जो एनालाइज करती है, इसके बाद चेक करते हैं, इसके बाद आपका डोमेन नेम अप्रूवल हो जाता है और आपको ईमेल्स आ जाते हैं। यहाँ पर देखिए फोर ईमेल आए हैं। एक एक ईमेल को मैं आपको ओपन करके देखा तो कि ये ईमेल के अंदर क्या है। सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए ईमेल आया है यू के टू, इसके बाद ज़ीरो ऑर्डर, ऑर्डर आईडी ये प्रोसेस हो चुका है। यहाँ पर इसके बारे में सब कुछ डिटेल में लिखा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ये ईमेल को हम ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको देखा देगा आपका ऑर्डर सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। ये यहाँ पर आपको डोमेन दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पर आपको इमीडिएटली वेरिफिकेशन का एक ईमेल आया है, जिसके अंदर आपको जो आपका ईमेल है इसको वेरीफाई करना है और ये कंपलसरी है, आपको इसको इग्नोर नहीं करना है। फिफ्टीन डे के अंदर आपको इसको वेरीफाई करना है। तो यहाँ पर देखिए एक लिंक है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए तो आपका जो ईमेल एड्रेस है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हमने ईमेल सक्सेसफुली वेरीफाई कर लिया है, इसको हम क्लोज कर देंगे। इसके बाद लास्ट एक और ईमेल है, यहाँ पर आप देखिए। इसके बाद दोस्तों U K two dot net website के अंदर कहीं पर भी आप अकाउंट ओपन नहीं कर सकते। तो अब आपका मन क्वेश्चन होगा कि डोमेन तो सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है, तो हमें इसको मैनेज किस तरह से करना है। तो यहाँ पर देखिए जो इसका ये ईमेल है, यहाँ पर देखिए ये ईमेल के अंदर यहाँ पर लिखा है कि अब आपको आगे क्या करना है। यहाँ पर अब देखिए तो डोमेन तो सक्सेसफुल रजिस्टर हो चुका है, लेकिन हमारे पास इसका पासवर्ड और यूज़र नेम नहीं है। तो यहाँ पर अब देखिए सबसे पहले आपको आपके अकाउंट को पासवर्ड सेट करना है, तो ये लिंक आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका यूज़र नेम भी आपके पास नहीं है, तो आपको सिंपल यहाँ पर क्लिक here या फॉरगेट यूज़र नेम के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपका ईमेल एड्रेस आपको ऐड करना है और आपको सेंड ईमेल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए ईमेल सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। इसके बाद आपके ईमेल के अंदर एक ईमेल आएगा, यहाँ पर आप देखिए तो इसको आप ओपन कीजिए, इसके अंदर आपका यूज़र नेम होगा। यहाँ पर आप देखिए तो आपका जो यूज़र नेम है वो आपका ईमेल एड्रेस है। यहाँ पर आप देखिए तो सिंपल इसको कॉपी कर लीजिए। इसके बाद अब आपको क्या करना है, सिंपल आपको ये वाला मेल ओपन करना है। यहाँ पर आपको आपका जो पासवर्ड है वो फिर से सेट करना है। कहने का मतलब यह है कि आपका जो यूज़र नेम है वो आपका ईमेल ही रहेगा, तो आपको यहाँ पर फॉरगेट करने की जरूरत नहीं है। मैं जस्ट आपको दिखा रहा था। तो आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पर पेस्ट कीजिए, सेंड ईमेल के ऊपर आप क्लिक कीजिए तो आपको जो ईमेल आएगा, सिंपल यहाँ पर हम ईमेल ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देखिए रीसेट पासवर्ड का, इसको यहाँ पर हम ओपन करके रीसेट पासवर्ड बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर अब आपको आपका न्यू पासवर्ड सेट करना है। इसके बाद सेव पासवर्ड के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर पासवर्ड सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब आप ऑटोमेटिकली जो लॉगिन पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब आपको यहाँ पर आपका जो ईमेल है वो आपका यूज़र नेम है और जो रिसेंटली आपने पासवर्ड सेट किया है वो आपका पासवर्ड है। सिंपल आप लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर सक्सेसफुली आप अपने कंट्रोल पैनल के अंदर लॉगिन हो जाओगे। यहाँ पर आप देखिए आपको देखा देगा हमारा डोमेन नेम जो हमने रिसेंटली रजिस्टर किया है, ये इसका कंट्रोल पैनल है। ये एक ऐसा वेबसाइट है जिसके अंदर आपको कहीं पर भी साइन अप का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आप इसके अंदर अकाउंट नहीं बना सकते। आप किसी भी प्रकार की अगर सर्विस इसकी यूज़ करोगे तो ही आपको इसके अंदर अकाउंट मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो चुका है और सिंपल यहाँ पर आपको डोमेन दिखाई देगा और डोमेन्स के ऊपर क्लिक करके हम चेक करते हैं तो यहाँ पर भी आपको दिखाई देगा ये हमारा डोमेन है। इसको यहाँ से आप आसानी से मैनेज कर पाओगे। अगर आपको इसके नेम सर्वर चेंज करने हैं, इसके अंदर जो भी आपको वर्क करना है वो इसके अंदर आप अब आसानी से कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर आपको डीएनएस का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद डीएनएस के अंदर भी आप यहाँ पर नेम सर्वर चेंज कर सकते हो जो भी आपको ऐड करना है, और ये डोमेन को आप कहीं पर भी अब यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर आपको सब कुछ लाइव दिखाई देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप uk2.net से आपका dot com domain name register कर सकते हो।
तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो आपके फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए ताकि आपका जो फ्रेंड है वो भी चीप प्राइस में dot com domain name register कर सके। इसके बाद अगर आपको इस प्रकार के हेल्पफुल वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। Thank you for watching this video.